हेलो दोस्तों कैसे आप से सब्सक्राइब आपके प्यारे शीटूप चैनल अंक जांगा ट्रैसपर दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताँगा अगर वर्ट्सप चलाते हो अगर वाप ओनलाइन दिखना नहीं चाहते हो किसी को भी तो आप वर्ट्सप पे ओनलाइन को ओनलाइन ना दिखने के तीन उप्सन आपको बताँगा जिससे आप तीन तरीके से आप ओनलाइन किसी भी अपनी कॉंटक्स को नहीं दिख सकते हैं तो दोस्तों यह है कि जैसे कि आपके पास अगर कोई भी वर्ट्सप पे मैसे आता है तो आपकी यहां पे स्क्रीन पे ऐसे करके यहां पर निच्छी शो हो जाता होगा जैसे कि मैं एक बर आपको दिखा देता हूं तो दोस्तों इस रह से आपके स्क्रीन पे ऐसे कुछ शो हो जाता होगा निच्छे तो यहां पर एक आपको ऑप्शन मिलता होगा रिप्लाई का तो जैसे कि आप रिप्लाई के कर दिजी और WiFi अगर own हैं तो इसे भी आप औफ कर दिजी और आपने अपने वर्च पर जाकर अपने contact पर किसी को भी message कर देना जैसे की मैंकर देता हूं कि message करके आपको यहांसे send कर देना है लेकिन फिला यह send नहीं होए लेकिन आप जब WhatsApp को बंद करोगे यहां से और आप यहां से फिर से डाटा ओन करोगे तो यह मैसेज ओटोमेटिक चला जाएगा जिससे आप उस अगले बंदे को शो नहीं होगा कि आप ओनलाइन कप आये थे और आपका मैसेज भी चला जाएगा अब दोस्तों आपको बताने वारा थर्ड अग्षण को अच्छा है तो उसके लिए आपको जी बी वर्टसपे डाउनंडोर करना करने के लिए मैं उपार आई में वीडियो डाल दिया फिर दोस्तों आपको करना कि आपको अपने भी वर्टसपे जाना है और जाने के लाद जैसे कि कोई भी ड्रand सभी आप ओनलाइन नहीं चाहते हो तो यहां पर फ्री डोट का ओप्षन देखने को मिलेगा यहां पर आपको क्लिक करना है और यहां पर एक option मिलेगा जीवी सैटिंग का जीवी सैटिंग के option पर आपको क्लिक करने ना है फिर आपको यहां पर पिर तेखने को मिलेगा privacy and security तो आपको यहाँपे क्लिक कर देना है यहाँपे करने के बाद फिर आपको यहाँपे का ऑप्टिक साथ और आपको अघ्सक्राइबल कर देना हैं अपगशन टाम सकते हो और आप किसी को ओन्लाइन शो भी यह तो यह दोस्तों सबसे अच्छी लगी मुझे आप भी मिल्ड करके बताना कि यह ट्रिक आपको कैसे लगी है ट्रिक को लिए करना अगर आपको मेरी वुडियो अच्छी लगा तो इस डूडियो को झाल झाल